हेलो सुदेंट, वेलकम टू माई चैनल, इनोवेशन वाइफाई स्टडी, आई एम रोशन, आज अपन शुरू करने जार रहे हैं, चैप्टर नमबर दो का विविद, यानि रिलेशन एंड फंक्शन हम बढ़ रहे थे, उसका अपने दो पॉंट तीन तक कंप्लिट कर लिया है, आज अपन करेंगे विविद पर्सन वाला, तो देखेगा अगर आपने पीछे की क्लासे नहीं देखिए हैं, तो इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप क्लास को फोलो कर सकते हैं, तो चलिएगा क्लास को शुरू करने से पह क्या है, फ्री ओप कॉस्ट आपको दे रहे हैं, टॉटल कॉर्स आपको फ्री दिया जाएगा, कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा, और ज्यादा से ज्यादा क्लास्टों को शेर कर दें, अपने सभी दोस्तों के पास में, वार्टसप ग्रूप हो, चाई फेस्बूक तो चलिएगा, आपका एक सेर और आपका एक लाइक कईयों की जिन्दगी बदल सकता है, तो देखेगा, अपने मक्षद पे चलते हैं, हमारी चेप्टर पे चलते हैं, कौन सा चेप्टर है, कोई भी आपको डाउट लगे, तो आप कोमेंट बोक्स में कोमेंट कर सकते हैं, जो आपके सर हैं, वो आपको पढ़ा रहे हैं, रोशन सर हैं, चलिएगा, काईज, अब देखेगा, हमारा ये क्योसन है, मिसलेनियस को Vivid Person बोलते हैं, ठीक है? अब देखेगा, समंद आपको ये 2 समंद दिये गए, एक समंद दिया गया एक समंद दिया गया J में, दवारा प्रबासित आपको दिया गया है कि दर्साइए कि f1 तो फलन है बट g एक फलन नहीं है इसका रेजन आपको देना है तो मेरे प्यारे स्टुरेंट यहां से सबसे पहले अपन किस पे लेके चलते हैं पहले पे लेके चलते हैं ठीक है जो हमें पहला दिया गया है हमें दिया गय है कि f of x is equal to x का square कब है जब x का मान 0 के बराबर और बड़ा और less than 3 और यह आपके पास में है 3x और जब x का मान है 3 से बड़ा और बराबर और 10 से छोटा या बराबर यह कंडिशन हमें दी गई है अब देखो मैं यहां से 0 से लेके 10 तक जो हमारे पास में कोई भी जैसे अपन इसका प्रांट की बात करें यानि इसके प्रांट की बात करें तो फलन f का प्रांट के है फलन का प्रांट तो प्रांट क्या दिया गया है आप जान गए होंगे जैसे 0 से लेके 10 तक है तो 0, 1 है, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 यह आपको क्या दिया गया है प्रांट दिया गया है यानि इसको अपन ये भी लिख सकते हैं यानि जो x element है वो कहां से कहां तक है 0 से greater than equal और 10 से less than equal यह हमें प्रांट दिया गया है तो अपन ये प्रांट बनाएं जैसे मैं लिखूँगा यहां से f of 0 f of 0 पे देखो condition क्या है x का square है तो अपन क्या करेंगे 0 का square करेंगे अरे 0 का square क्या होता है 0 ही होता है ना clear हुआ अब मैं लिखूँगा F of 1 F of 1 पे देखो 1 का square 1 ही होता है मैं लिखूँगा F of 2 2 पे देखो 2 का square कितना होगा हमारे पास में 4 होगा अब लिखूँगा F of 3 3 पे भी क्या है values हमारे पास में इसका square है तो 3 का square हमारे पास में 9 अब लिखूंगा F of 4 F of 4 पे देखो यहां से लिखोगे दूसरी कंडिशन में एक बार आप और लिख देना क्योंकि यहां पे भी X का मान दूसरी कंडिशन में नीचे वाले लाइन में देखो function में क्या दिया गया है यानि X का मान 3 से बड़ा और बराबर भी है साथ में ठीक है यह दौनों ही कंडिशन आपको दी गई है तो यहां पे रखोगे यानि आपको F of 3 पे चेक रोगे तो आपको 3 गुणा 3 दिया गया है यानि 3 X दिया गया है तो 3 गुणा 3 वो भी हमारे पास में क्या होगा 9 होगा तो यहां पे दोनों कंडिशन में 9 आ रहे है इसमें कोई दिक्कत नहीं है अब देखो F of 4 पे निकालोगे F of 4 पे निकालोगे तो आपके 3 गुणा X X का माना आपके पास में 4 है तो 3 गुणा 4 आपके पास में कितना होगा 12 होगा अब निकालोगे F of 5 पे तो 3 गुणा 5 इस इकल टो आपके पास में 15 होगा F of 6 पे निकालोगे तो 3 गुणा 6 आपके पास में 18 होगा F of 7 पे निकालोगे तो 3 गुणा 7 आपके पास में 21 होगा F of 8 पे निकालोगे तो आपके पास में 3 गुणा 8 इस इकल टो तिन गुणा नाइन आपके पास में 27 होजेगा और आप निकालोगे f of 10 पे तो आपके पास में result आएगा जैसे तीन गुणा 10 is equal to आपके पास में आजेगा 30 यह आपके पास में आ गया अब देखो इसका जो अपने वे नारेक से समझेंगे वे नारेक से अच्छे समझ में आएगा यहां से भी आप समझ सकते हैं लेकिन वे नारेक में बनाई देता हूँ आपको यानि ए वे नारेक और दो जो भी है हमारे पास में यह कोई set है जिसमें एक से लेके 10 तक element है कितने element है 10 तक element है और यह हमारे पास में इसका जो भी pressure होग सहा प्रांत बोलें प्रेसर बोलें इनको इसमें element है जीरो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ चोटा रहे गया गया नो और यह दस इतने element है इसमें तीक है इसमें चेक कर लो जीरो पे जीरो है एक पे एक है दो पे चार है तीन पे नो है फिर तीन पे नो है तो दुबारा तो रिपिट करना है नहीं है 4 पे 12 हैं 5 पे 15 हैं 6 पे 18 हैं 7 पे 21 आठ पे 24 नो पे 27 और 10 पे 30 तो देख लो यानि इस परतेक element का अलग-अलग के साथ में कहा है relation है 0 का 0 के साथ में 1 का 1 के साथ में 2 का 2 के साथ में 3 का 12 के साथ में 4 का 15 के साथ में 5 का तीन का 9 के साथ में 4 का 12 के साथ में 5 का 15 के साथ में 6 का 18 के साथ में साथ का 21 के साथ में आठ का 24 के साथ में रिलेशन है नो का 27 के साथ में है और 10 का आपका 30 के साथ में रिलेशन है तो परतिक element का अलग-अलग के साथ में रिलेशन है तो अपन बोलेंगे भी फलन क्या कहता है परतिक element का अलग-अलग के साथ में relation होना चाहिए, किसी एक वेक्ति का दो के साथ में relation नहीं होना चाहिए, तो यहां पे ऐसी कोई condition नहीं है, कि अब देखेगा हमें क्या है, इसका जो प्रांट तो तो हमने लिख लिए है अगर अपन इसका सहः प्रांट लिखें और इसका प्रेशर लिखें तो वो तो एक ही बराबर है यानि इसका अपन फलन का जो प्रांट सहः प्रांट प्रांट तो पहले लिख लिख लिए है तो लिखें फलन का प्रांट सहप्रांथ सहप्रांथ और प्रेशर दोनों में ये दोनों ही एक्वल है सहप्रांथ हमारे पास में क्या हो जेगा 0 1 4 9 12 15 18 21 24 27 और 30 ये आपके पास में हो जेगा इसका सहप्रांथ कलियर हुआ क्या हम देखते हैं कि यहां से हमारे पास में फलन का प्रांथ के परतेक अव्योकास है प्रांथ में एक एद्वित्य परतिबंद विद्यमान है अतय है एक फलन है ये भी लिख सकते हैं यानि यहां यहां समंद समंद एफ के प्रांथ के परतेक अव्यो का सहपरांत के परतेक अव्यो से एद्वित्य यह नहीं एद्वित्य का मतलब होता है परतेक के साथ अलग-अलग के साथ एद्वित्य समंध है या एद्वित्य परतिविम है से एद्वित्य परति परतिविम है या परतिचित्रन है यह भी बोल सकते हैं परतिविम विद्यमान है विद्यमान है अत्य एफ एक फलन है अत्य एफ एक हमारे पास में क्या होज़ेगा फलन होज़ेगा अब देखिए का दूसरा लिखते हैं टूसरा आमेजी ओफ दिया गया था न तो जी ओफ एक सिजिकलन आपको दिया गया था जैसे एक्स का स्केर रहा है एक्सका स्केर है और यह आपके पास में जीरो इज लैस देन एक्स less than 2 पे और यह condition दे रखा है आपको 3x और यह आपको दे रखा है 2 is greater than equal और less than equal 10 यह आपको कोई समंद दूसरा g दिया गया है तो यहां से g का प्रांत लिखो जी का प्रांत आपके पास में जाएगा 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10 एक से लेकर 10 तक element इसके प्रांत में आएगे एक से लेकर 10 element तक इसके प्रांत में आजेंगे तो अपन देखीगा आप next page पे चलते हैं अब देखीगा student g का प्रांत हमारे पास में आगया next page पे चलें तो चलेगा वहां पे अपन बनाएंगे कि g of 0 g of 0 पे आपको x का square दे रखा है तो 0 का square 0 ही होता है f of 1 पे x का square तो 1 का square 1 होता है f of नहीं g of लिखना है और यहां पे g of 2 पे भी 2 का square यहां पे 4 होजएगा और next पे देखेगा नीचे चलेंगे second number line में तो g of 2 पे दे रखा है उसने g of 2 पे दे रखा है देख लो पिछे लेके चलता हूँ आपको g of 2 पे देख लो कितना है 3x दे रखा है कितना दे रखा है 3x दे रखा है तो यहां से हमारे पास में 3x का मान 2 है तो कितना होज़ेगा 6 होज़ेगा जी ओफ 3 पे इस इकल टू 3 इंटू 3 इस इकल टू आपके पास में 9 होज़ेगा जी ओफ 4 इस इकल टू 3 इंटू 4 आपके पास में 12 होज़ेगा G of 5 is equal to 3 into 5 is equal to आपके पास में 15 G of 6 is equal to 3 into X is equal to आपके पास में X के values आपके पास में 6 है तो यह आपके पास में 18 G of 7 is equal to यह 3 into 7 is equal to आपके पास में होगा 21 G of 8 is equal to 3 into 8 is equal to आपके पास में होगा 24 तेख और टैने सी इकल टो थरी इंटो नाइनसे आप के पास में ऑज़ेगा 27 और जी ऑफ टैनसे डिवर टैनसे त्विश्क होज़ेगा आपके पास में 30 हो जाएगा कलियर हुआ क्या बताएं कमेंट करके अब इसका ग्राप बना लेते हैं जो वेनारेक बना लेते है चलेगा यह हमारे पास में है जीरो एक दो तेन च्यार पांच छे साथ आठ नो दस आज इसमें देख लो कितने आए हैं जैसे आपके पास में 0 का 0, 1 का 1, 2 का 4, 3 का कितना आ गया दो का 4 और 2 का 1 छे और आ रहा है चलेगा यहां पे लिख देते हैं रिलेशन में अपन 6 भी लिख देते हैं क्योंकि दो का 4 भी आ रहा है दो का 6 भी आ रहा है देख लो दोनों में यह दो का 4 आ गया और इसमें यहां पे दो का 6 आ गया तीन का 9 आ गया बारह पंद्रह अठारह एक्टीस चोईस 27 और यह आपके जीरो का जीरो के साथ में है रिलेशन एक का एक के साथ में रिलेशन है एक का चार के साथ में रिलेशन है दो का 6 के साथ में रिलेशन है तीन का नो के साथ में रिलेशन है पांच का बारह सोरी चार का बारह के साथ में रिलेशन है पांच का पंद्रह के साथ में रिलेशन च श्या का 18 के साथ में रिलेशन, शाथ का 21 के साथ में रिलेशन, आठ का 24 के साथ में रिलेशन, नो का 27 के साथ में रिलेशन हैं, और 10 का 30 के साथ में रिलेशन हैं, अब देखेगा सुट्रेंट यहां पर, यानि यह समन्द, फुलन कहलाएगा या नहीं कहलाएगा, किताब वाल अब यो दो के सह प्रांत में देख लो दो प्रती चितन प्राप्त हो रहे हैं एक तो चार प्राप्त हो रहा है एक छे प्राप्त हो रहा है और अगर एक एलेमेंट के दो प्रती चितन प्राप्त होते हैं यानि एक व्यक्ति अगर दो व्यक्तियों के साथ में relation बनाता है तो वो कह फलन नहीं मानता भी मेरे अंदर मता दूँ फलन क्या बोलेगा अगर आपका एक वेक्ति का एक वेक्ति के साथ में relation है तो आप आज सकते हैं आपका welcome है बट आपका welcome नहीं है तो यहां पे देखो इसने चार के साथ में भी relation बना लिया और छे के साथ में भी relation इसके दो परति चितन प्राप्त हो रहे हैं तो यह फलन के अंदर नहीं आएगा यहां पे हम देखते हैं लिखेंगे यहां हम देखते हैं कि जी के प्रांट में दो के जी के प्रांट में अव्योग अव्योग दो के दो परति बिम दो दो परति बिम चार वैच्छे हैं अते जी एक फलन नहीं है इसलिए यह है के फलन नहीं है कलियर हो गया होगा आपको अच्छे तरीके से समझ में भी आया होगा चलेगा नेक्स्ट क्यूसन सेकेंड नमर क्यूसन पर चलते हैं अब इसमें हमें दिया गया है इसका सोलिएशन हमें करना है तो यदि f of x is equal to x का स्केर दे रखा है यह कंडिशन दे रखी है तो अपन को यह values ग्यात करने हैं तो सबसे पहले हमें given है कि f of 1.1 वैल्यू तो 1.1 एक्स बराबर रहें तो एक्स का स्केर होता है तो 1.1 या दो अंकों के बाद में point तो 1.21 आजएगा 1.21 आजएगा और यह निकालें अगर f of 1 निकालें यहां से तो 1 का square हमारे पास में 1 ही होता है 1 का square हमारे पास में क्या होता है 1 ही होता है तो यह इसमें values रखेंगे function में तो हमारे पास में f of 1.1 minus में f of 1 upon में 1.1 minus में 1 है तो ये values आपके पास में 1.21 माइनस में एक upon में ये करेंगे 1.1 माइनस में 1 तो ये हमारे पास में कितना होगा अगर ये इस में से सब्ट्रै करेंगे तो ये हमारे पास में 0.21 बचेंगे और ये हमारे पास में कितना बचेंगा 0.1 बचेंगा एक पॉइंट दो एक में से अगर एक घटाएंगे तो पॉइंट दो एक बचेगा और एक पॉइंट एक में से एक घटाएंगे तो पॉइंट एक बचेगा अब देखो यह पॉइंट हटाएंगे तो नीचे हमारे पास में कितना लगेगा दो सुन्य लगेंगे यह नहीं हमारा जो रजल्ट आएगा वह एक अंक के बाद पॉइंट लग जाएगा तो दो पॉइंट एक इसका राइट अंसर हो जाएगा दो पॉइंट इसका हभी स्टमान हो जाएगा चलेगा यह तो असान सा क्योशन नमबर 3 में देखो इसका हमें 5 लेकिया आना है हमें दिया क्या गया देखो सॉल्योशन अब देखो यह नीची है हर में जो वैल्यू दी गया है अगर किसी के नीचे 0 लग जाता है तो वह परिबाशित होता है उसको परिबाशित नहीं किया जा सकता तो यहां से मैं इसके फैक्टर कर रहा हूं एक बार एक्स की स्केर माइनस में 8X प्लस में 12 एस इकल टो 0 रख रहा हूं मैं इसके फैक्टर कर रहा हूं यहां पर या इसके डाइरेक्ट फैक्टर भी कर सकते हैं ऐसी दो वैल्यू लेके आएं जैसे जिसका मल्टिपला हमारे पास में प्लस के 12X और जोडने और गटाने पर हमारे पास में कितना चाहिए माइनस के 8X आना चाहिए तो X का स्केर माइनस के 6X माइनस के 2X प्लस के 12 तो यह वैल्यू जाएगा X X माइनस में 6 माइनस के 2 कॉमल ले लिया X माइनस में 6 यह वैल्यू जाएगा X माइनस में 6 X माइनस में 2 X माइनस में 6 X माइनस में 2 अब हमारे पास में x का values यहां से अगर इसको 0 के बराबर रखोगे अगर इसको 0 के बराबर रखते हैं तो x बराबर 6 आता है x बराबर हमारे पास में 2 आता है x की 2 values आते हैं अगर ये values इसके बराबर नहीं हो यानि इसको छोड़ कर बाकी सभी क्या होंगे एक्स बराबर 6 और 2 को अगर इसमें रखेंगे तो इसका मान 0 हो जाएगा यानि यह इसके क्या होगे मूल आ गई अब इस फैक्टर हो गई इसके तो यह इसके मूल है यह मूल इसको क्या कर देंगे जैसे सुनिक बोलते हैं तरीके से सुनिक भी यही है एक्स का वैल्यू 6 और 2 ठीक है तो यह यहां पर रखेंगे तो यह नीचे वाली जो दिव घाट समीकन है वो आपके पास में 0 हो जाएगा रखके देख लेना 6 रखोगे होगा जीरो नहीं होगा तो इसका प्रांथ आपके पास में प्राप्त हो जेगा अब लिखोगे यहां एक्स बराबर दो वैशे को छोड़कर बाकी सभी वास्तिक संख्याएं वास्तिक संख्याएं फलन एफ का फलन एफ का प्रांथ प्रांथ होगी प्रांत होगी तो लिखेंगे कैसे इसको इसको लिखेंगे इन्हीं फलन का प्रांत फलन का प्रांत क्या होजेगा हमारे पास में आल रियल वेल्यू लेकिन इसमें से हमें क्या गटाना है इसमें से हमें ये गटाना है, 2 और 6 को, किसको? 2 और 6 को गटाना है, इसमें से हमें किसको गटाना है? 2 और 6 को, यह होजिएगा, अगर अपन ये लिखें, ये भी लिख सकते हैं इसका प्राइद, जैसे हमारे पास में x जो value आएगी, वो belong करेगी r में, और X यहाँ पे 2,6 2,6 नोट बिलोंग करेगी R में यह बिलोंग नहीं करेगी लेकिन यह बिलोंग करेगी X बिलोंग करेगा R में X लिख देना यहाँ पे X बिलोंग करेगा R में यह इसके दोनों ही प्रांथ है ठीक है ये इसके लिखने के अलग-अलग तरीके हैं लेकिन है तो एक बात का प्रांथ फलन का प्रांथ यही है ठीक कलियर हुआ क्या यानि नीचे वाली वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए और नीचे वाली वैल्यू कब होती है दो और चार पे होती है दो और चार को जोड़कर बाकी सभी वास्तिक संख्या होगा जो सुमूच्य होगा वो आपके पास में क्या होगा इसका प्रांथ होजेगा नेक्स्ट पे चलिएगा नेक्स्ट हमारे पास में हैं द्वारा प्रिबासित फलन का प्रांथ दता प्रिशर ग्याद करो सबसे पहल प्रांत लेके आना है तो देखो अगर एक आजाए इसमें मान तो जीरो आजेगा तो जीरो का रूट जीरो ही होता है तो अभी ये प्रांत होगा अगर इसका मैं माइनस ले लूँ माइनस एक लूँ तो माइनस के दो हो जाएंगे और minus की 2 हो जाएंगे तो मेरे पास में यह देखो minus अगर root के अंदर आता है तो आयटा हो जाता है तो यह परबास्चित नहीं होगा तो यानि इसका मान minus में तो आना ही नहीं चाहिए प्रांत के लिए यानि यह values आनी चाहिए x minus में 1 is greater than equal 0 is greater than equal 0 तो यहां से यह condition आएगी क्या कि x is greater than equal 1 x is greater than equal 1 तो यहां से हमारे पास में यह value आएगी यानि यह condition आनी चाहिए यानि इस से बड़ा बड़ा मान आएगा x के प्रांत में तो अपने इसका प्रांत कैसे लिखेंगे समझे गे ना यानि इसका मान क्या होना चाहिए 0 से बड़ा होना चाहिए इसका मान यह इसके प्रांत की बाद चल रही है प्रेसर की बाद तो next पे करेंगे तो यहां से अपन लिखेंगे या तो 0 हो सकता है या इससे बड़ा हो सकता है तो फलन का प्रांत और फलन का प्रांत क्या हो जेगा जैसे कि हमारे पास में all real value होगी लेकिन एक के बराबर हो चकता है और पलस infinite तक जाएगा एक के बराबर यानि बड़ा ब्रेक्ट लगाए तो इसका मक्षिद यह है कि एक से बड़ा नहीं एक से बड़ा तो होगा लेकिन एक साथ में रहेगा क्योंकि एक्वल का साइना ना यहां पे तो मैंने बड़ा ब्रेक्ट लगा दिया infinite में अपन कहे है छोटा ही ब्रेक्ट लगाते है हमें इसमें कभी बड़ा ब्रेक्ट नहीं लगता तो यह इसका प्रांत हो जाएगा अब देखो pressure निकालने के लिए इसको y के बराबर रखते हैं y के बराबर रखेंगे तो हमें इसका रख दिया x-1 अब इसका whole square करोगे तो आपके पास में आएगा y का square is equal to यह होज़ेगा x-1 अब इस 1 को इदर लेके जाओगे तो आपके पास में x का value क्या होज़ेगा y का square प्लस में 1 अब देखो x का value तो आपके पास में यह है यहीं एक से इन्फानाइट आगे अब y की value आप कुछ भी रखे आप y की value कुछ भी रखे आपके पास में देखो इसका जो pressure क्या प्राप्त होगा अगर अपन माइनस की नेगटिव में values रखते हैं नेगटिव में values रखते हैं तो हमारे पास में क्या रहेगा positive हो जाएगा और plus के 1 तो फलन क्या प्राप्त होगा ये देख लीजेगा कुछ भी value रखेंगे तो हमारे पास में चलिएगा मैंने y का वैल एक बार के लिए मैं स्पोज करो कि y का मान मैंने 0 रख दिया मैं 0 रखूँगा तो मेरे पास में x का मान क्या प्राप्त होगा 0 का square प्लस में 1 हमारे पास में 1 प्राप्त होजेगा कितना प्राप्त होजेगा एक प्राप्त होगा अगर मैं माइनस का रखुआ तो मेरे पास में फिर भी क्या प्राप्त होगा माइनस का एक रखेंगे तो हमारे पास में माइनस के एक का स्केर प्लस का एक प्लस के दो हो जाएंगे प्लस के दो हो जाएंगे और हमें यहाँ पे दिया गया है किस का मान जैसे यह दे रखा है X का स्केर कर दिया हमने चलो ठीक है Y का स्केर कर दिया यहाँ से रूट हटाने के लिए अब यहाँ से देखेगा यानि हमारे पास में एक मान आ रहा है कब अगर इस कंडिशन पे देखें यानि हमें दोनों तिनों कंडिशन यहाँ पे देखनी पड़ेगी तो यहाँ पे अगर इस कंडिशन में देखें हम यह तो हमारे पास में आ गया और अगर यहाँ पे X का मान में क्या रखो यानि मेरे पास में यह condition हमने लिया था कि x minus में 1 is greater than equal 0 अगर मैं x का मान एक ले रहा हूं x का मान एक ले रहा हूं तो मेरे पास में 0 आ रहा है 0 आ रहा है function का मान हमारे पास में 0 आ रहा है यहां से रखो आपने रखा एक रखा तो य यह फंक्शन के बराबर है एक बार यह लीजिएगा f of 1 रख रहा हूं में तो f of 1 रखेंगे तो 1-1 आपके पास में 0 आगा अगर मैं f of minus का 1 रखूँआ तो मेरे पास में minus के 2 और यह क्या है पॉसिबल नहीं है रूट के अंदर minus का ठीक आयटा बन जाएगा तो यहां से मेरे यह देखीगा यानि एक से बड़ा बड़ा यानि जो फंक्शन f का मान आ रहा है न वहीं इसका प्रिशर होता है जैसे अपन रखते हैं f of 1 रखेंगे तो एक आएगा f of 2 रखेंगे तो मेरे पास में 2 आएगा तो यह इसके क्या होंगे प्रिशर होंगे हमेशा ही तो अपने f of 1 रखा तो 1 रखने पे हमारे पास में 0 आ गया तो 0 इसका क्या हो गया एक प्रिशर हो गया अगर अपन रखें f of 1 रखेंगे f of 2 रखेंगे तो हमारे पास में 1 F फलन का परिशर फलन का परिशर क्या होज़ेगा हमारे पास में यनि यह होज़ेगा 0 के बराबर भी आ सकता है और इससे बड़ा और पलस इन्फानाइट तक पलस के इन्फानाइट तक इसको एक तरीके से और भी लेख सकते हैं फलन का परिशर जैसे यह X को इवैल्डियू से X बिलोंग करेगा आल रियल नंबर में लेकिन X की कंडिशन क्या होगी ग्रेटर देन इक्वल 0 यनि X का मान यह होज़ेगा इसका परिशर होज़ेगा यनि X का मान हमारे पास में क्या रहेगा जीरो से ग्रेटर देन और एक्वल रहेगा जीरो से ग्रेटर देन और एक्वल रहेगा यनि यह भी लिख सकते हैं जीरो कुमा इंफानाइट यह इसका एंसर और यह इसका एंसर कलियर हुआ क्या यानि एक से लेके चार तक अपन ने यहां पे कंप्लेट किये हैं तो क्लास कैसे लगी कॉमेंट करके जूरू बताएं अच्छे लगी हो तो लाइक करना शेर करना अगर आपने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब ने किया तो चैनल को सबस्क्राइब जूरू करना पास में लगी बेल आइकन को दबा लेना ताकि हमारी चैनल पे आने वाले परतेख वीडियो का नोटिपिकेशन आपको मिलता रहे और आप सबसे पहले उसका लाब उठाएँ चलेगा आज की क्लास में इतना ही फ्रेंट नेक्स क्लास में मिलें कुछ ने के साथ जय हिन जय भारत